Hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ Team. तो गाइस मैं आप लोगों के लिए आ गया हूँ एक मैच कवर करने जो कि बहुत ही बड़ी लीग का होने वाला है, जिसका नाम है काउप डे फ्रांस का मतलब मैच होने वाला है psg vs lil के बीच दो घंटे छत्तीस मिनट के बाद। तो भाई बहुत ज़बरदस्त मैच है, मतलब आमने सामने टक्कर की team. तो इस मैच की फाइनल team आपको ओपन दूंगा लाइनअप्स के बाद अपने इस चैनल पर, क्योंकि मुझे पता है मेरे आप, आप लोगों ने मुझे मैसेज करके डिमांड की है कि भाई इसकी वीडियो डाल दो। मतलब ये मैच एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा रेयर है। अब मैं आपको सही से बताऊँ तो अभी ना ज़्यादा एनालाइज मैं ये वाला मैच नहीं कर पाया और वो बात बाद में करेंगे, बट इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मेरे चैनल का। तो इसके बारे में ज़्यादा एनालाइज नहीं हुआ पाया क्योंकि इनका स्टेटस बहुत पुराना है, मतलब इनका जो इस लीग का स्टेटस है काफ़ी ओल्ड है। तो इसलिए अब कौन से प्लेयर आज वापसी करेंगे, कौन खेलेगा कौन नहीं, ये चांसेस आज के फिफ्टी सिक्सटी है। मतलब लाइनअप्स आने के बाद मैं प्रॉपर एनालाइज कर पाऊंगा जब लाइनअप्स पचास मिनट पहले आएंगी, बट अभी के लिए आपको team सेवन वेट करके रखनी पड़ेगी। अभी भी मैंने एनालाइज की है, ऐसी बात नहीं है, बट जो एक प्रॉपर एनालाइज मैं आज करता हूँ ना वो मैं करता हूँ लास्ट के फिफ्टी सिक्सटी मिनट्स में, क्योंकि उसके अंदर एनालाइजमेंट बहुत डेंजरस होती है। आगे से बात करूँगा गोल कीपर की, तो यहाँ से लूँगा first player Mike Maignan. Mike Maignan तो मेरा श्योर के साथ प्लेयर, मैं इसके साथ जाऊंगा क्योंकि एक तो इनके पास ना लाइल के पास टॉप के जो गोलकीपर है वो ओनली दो ही हैं, जिनमें से सबसे पहला नाम है एम मैग्नन का, क्योंकि यहाँ से चाहता तो नेवस के साथ जा सकता था, रिको के साथ भी जा सकता था, इन दोनों में से कोई एक खेलेगा, बट मैग्नन को मैं इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि PSG team all over strong है। PSG is the more better than Lille. अगर मैं भले ही टक्कर की बोलूँ लेकिन पीएसजी पीएसजी ही है। उनके पास ऐसे प्लेयर है न्यूमर, भाई न्यूमर का नाम चलता है, इतनी ज़बरदस्त बॉल जगलिंग कोई नहीं कर सकता न्यूमर जैसी। और पर जग, अगर न्यूमर खेला तो बात ही अलग है, और अगर न्यूमर नहीं खेला तो कोई बात नहीं, क्योंकि न्यूमर काफ़ी मैचेस में मुझे नहीं दिखा प्रीवियस। तो आगे से बात करूंगा डिफेंडर की, यहाँ से लूँगा फर्स्ट प्लेयर गाइस, इसका नाम है पी किम्पेम्बे। ये बहुत कम मैचेस खेलता है, ये दस पंद्रह मैच में कोई आपको तीन चार मैच में ही दिखेगा। इसका मतलब इसका प्लेइंग रेशियो बहुत ही कम है। वो इसकी गलती नहीं है, वो मैनेजमेंट वाले की होती है, क्योंकि मैनेजमेंट में सबको बारी देनी होती है, इसलिए मैं इस प्लेयर की मिस्टेक बोलूँगा ही नहीं। आगे से बात करूँ एल कुर्जावा की, कुर्जावा एक बढ़िया प्लेयर है क्योंकि लेविन कुर्जावा ना लगता है कि हाँ यार प्लेयर डिफेंडिंग कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है इसका। और आगे से बात करूँ मार्को इनोस की, मार्को इनोस भी बहुत ज़बरदस्त है, एक्चुअली ओल्ड एक्सपीरियंस प्लेयर हो चुकी हैं। जितना एक्सपीरियंस ज़्यादा होगा जिस काम का उतने में ज़्यादा एक्सपर्ट होते जाओगे, भले ही वो कोई भी काम हो गाइज। तो इसलिए ये चीज़ बहुत डिपेंड करती है इनके ऊपर। और जे फॉन्टे की बात करूँ, लाइल जे फॉन्टे का टॉप का प्लेयर है, यहाँ पे काफ़ी प्लेयर्स इसके साथ जाएंगे एस बॉटमैन के साथ, but due to credit issue मैं जाऊंगा जे फॉन्टे के साथ, क्योंकि फॉन्टे के अंदर एक्सपीरियंस है, हम क्रेडिट नहीं देख रहे, हम परफॉर्मेंस देख रहे हैं गाइज। आगे से बात करूंगा मिडफील्डर की, तो AD Maria is the left hand side midfielder, और जब कोई इनका पेनल्टी टेकर नहीं होता तो एडी मारिया ही पेनल्टी लेता है, अगर कोई पेनल्टी टेकर ना हो it's a secondary penalty taker. But आज काफ़ी ज़्यादा खतरनाक प्लेयर्स खेलने के कारण आई थिंक आज इसको ड्रॉप करवा दें, क्या पता ये आज का मैच ना भी खेले, पर अभी श्योर नहीं है, that's why I am taking risk on ऑन एडी मारिया। और आगे से बात करूँ जे ड्रेक्सलर की, जे ड्रेक्सलर का एक मैच हुआ था पिछला, आई थिंक अभी ना मैंने चेक ही किया तो नॉर्मली पता चला कि जे ड्रेक्सलर जो है इट्स अ मिडल मिडफील्डर, क्योंकि यहाँ पे आर एक्लेंट्रा को बारी मिलेगी, पी सराबिया को बारी मिल सकती है, बट जो जे ड्रेक्सलर है it's a right hand side midfielder. भले ही आर आर एक्लेंट्रा हद से हद क्या करेगा, असिस्ट करेगा, लेकिन जो गोल की पावर है वो है जे ड्रेक्सलर में। तो आगे से बात करूँ नेक्स्ट प्लेयर की गाइस, ये है एक और प्लेयर इसाक को ले रहा हूँ। एक्चुअली इनके पास ज़्यादा ऑप्शन ना होने के कारण ये मेरे को पता है एंड में आके दो प्लेयर इनके पास बचते हैं, या इसाक या फिर बी एंड्रे, पर मैं अभी इसाक के साथ हूँ। और आगे से बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की, के मपैबे के साथ जाऊँगा। Kylian Mbappe and Neymar are magic, भाई ये दोनों जादू हैं। मतलब न्यूमर की अगर वापसी होती है तो मेरी पूरी टीम चेंज करती हो करूँगा मैं अपनी, क्योंकि न्यूमर जैसा प्लेयर है ही नहीं ना। मतलब मैं कितनी बार बोलूँ, न्यूमर फेवरेट प्लेयर है भाई मेरा। Ronaldo, Messi and Neymar are the powers of the football. और के एम पैबे को लूँगा, K M Mbappe is also good player. और जे बैम्बा की बात करूँ, बैम्बा को मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि जोनाथन बैम्बा क्या है, हमें लग रहा है कि ये टीम जीतेगी जीतेगी, बट क्या पता एल आई एल का गोल हो जाए, क्योंकि हो सकता है नब्बे मिनट है भाई, नब्बे मिनट में कुछ भी हो सकता है, इसलिए मैं जे बैम्बा के साथ आपको जाने को कहूँगा। और मॉइस्केन को इसलिए ले रहा हूँ, मॉइस्केन ने प्रीवियस मैचेस खेले थे जिसमें कि इसने गोल्स भी किए थे, असिस्टेंट गोल्स किए थे, जिसके कारण मॉइस्केन को वापसी अगर होती है तो न्यूमर नहीं खेलेगा, और अगर न्यूमर खेलेगा तो मॉइस्केन नहीं खेलेगा। इन दोनों में खेल टिकता है अभी आके। और आगे से बात करूँ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की, कैप्टन रहेगा मेरा के मपैबे एंड वाइस कैप्टन मॉइस्केन। और अभी ये टीम सेवन वेट कर लो, इसके अंदर काफ़ी प्लेयर्स क्या पता ना भी खेलें, क्योंकि अभी इनका जो स्क्वाड है वो भी काफ़ी पुराना है, इसलिए स्क्वाड आने दो, प्रॉपर लाइनअप्स आने दो, उसके बाद और मेंटेन करके आपको टीम में ग्रुप में पोस्ट कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में गाइस। मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।